हेलो एवरीवन, आज है सिक्सटीन अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं South Indian Bank के बारे में। पच्चीस रुपये का शेयर है और आज अगर हम देखें तो छः साढ़े छः परसेंट की बड़ी तेज़ी भी दिखाई है इसने। आज इसके रिजल्ट्स आए और जैसे ही नंबर है तकरीबन बारह बजे के आसपास इसके रिजल्ट्स आए थे और रिजल्ट्स आते ही इसने एक बड़ा मूव दिखाया, फिर कुछ टाइम रहा, फिर एक और बड़ा मूव दिखाया। बात करेंगे वीडियो में इस बैंक के बारे में कि भैया चल क्या रहा है, मौके हैं, धोखे हैं, क्या सिनेरियो यहाँ पर देखने को मिला और जो रिजल्ट्स हैं वो कैसे हैं, सब कुछ डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो पच्चीस रुपये का शेयर है South Indian Bank का, साढ़े छः परसेंट की तेज़ी और एक महीने में देखो तो सिर्फ डेढ़ परसेंट की ही तेज़ी है। आप देखिए इससे पहले भी पच्चीस रुपये से जो गिरावट शुरू हुई थी तेईस पे गया, वापस इसने आज जाके बड़ा मूव दिखाया है। और एक साल की अगर हम बात करें तब तो भैया इसने सिर्फ साढ़े चार परसेंट का ही ग्रोथ कमा कर दिया है। हालांकि ऐसा बढ़िया मूव आया भी था कि ये चौबीस रुपये से ऐसा भागा कि छत्तीस पे चला गया था, लेकिन उसके बाद जो गिरावट शुरू हुई है वो लगातार है। और देखो बीच बीच में अगर मूव बनी भी है, फिर गिरा, फिर तेज़ी आई, फिर गिरा, फिर तेज़ी आई, फिर गिरा ये, तो कहीं ना कहीं एक डाउनवर्ड ट्रेजेक्टरी यहाँ पर नज़र आ ज़रूर रही है। और जो रिजल्ट्स आए हैं उसके बारे में अगर हम बात करने जाए तो अच्छे नंबर है, एवरेज में कहूँगा इसको। इसका जो रेवेन्यू रहा है वो दो हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास का रहा है, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में दो हज़ार सात सौ छत्तीस करोड़ का था। तो अच्छा ग्रोथ मैं कहूँगा पिछले साल के दो हज़ार चार सौ पचासी करोड़ के मुकाबले तो और अच्छा ग्रोथ है। तो रेवेन्यू वाइज डेफिनेटली ग्रोथ है पिछले साल से कंपेयर करो या फिर पिछले क्वार्टर से कंपेयर करो, लेकिन प्रॉफिट और अच्छा रहा इस बार। तेज़ी की वजह भी यही था, इनका प्रॉफिट काफ़ी अच्छा रहा, तकरीबन तीन सौ पच्चीस करोड़ का इन्होंने मुनाफा कमाया, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में दो सौ पचानवे करोड़ का था और पिछले साल इसी क्वार्टर में दो सौ पचहत्तर करोड़ का था। तो रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों में तेज़ी है, चाहे पिछले साल से कंपेयर करो या फिर पिछले क्वार्टर से। और एक अच्छी बात यहाँ पर यह है कि इनके नेट एनपीए और ग्रोस एनपीए में सुधार आया है। इनका जो ग्रोस एनपीए है वो हमें देखने को मिला फोर पॉइंट फोर्टी परसेंट का, जो कि इससे पहले के क्वार्टर में फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट था और पिछले साल इसी क्वार्टर में तकरीबन फोर पॉइंट नाइन्टी सिक्स परसेंट था। तो सुधार आ ज़रूर रहा है, लेकिन अगेन मैं कह दूँ अगर आप इंडस्ट्री वाइज देखते हो तो ये उतना अच्छा भी नेट एनपीए नहीं है, क्योंकि अगर आप बाकी बैंकों के नेट एनपीए देखोगे तो वो काफ़ी कम होते हैं, तकरीबन एक दो परसेंट के आसपास होते हैं, यहाँ पर साढ़े चार परसेंट है। लेकिन फिर भी अगर इनकी इनकी खुद की बुक के अगर अकॉर्डिंग देखें तो इंप्रूवमेंट आया ज़रूर है। अगर आप नेट एनपीए देखते हो तो वो वन पॉइंट थर्टी वन परसेंट का है, जो कि पिछले साल इसी क्वार्टर में वन पॉइंट सेवेंटी था और पिछले क्वार्टर में वन पॉइंट फोर्टी फोर था। और अगेन जैसे कि मैंने कहा इंप्रूवमेंट है, बैलेंस शीट अच्छी हो रही है उनकी, कोई शक नहीं है वहाँ पर। लेकिन अगर आप बाकी बैंक से कंपेयर करते हो तब उतना बढ़िया भी नहीं है, क्योंकि बाकी बैंक का जो नेट एनपीए होता है वो एक परसेंट से भी कम का होता है। तो ये डेफिनेटली महंगा है। बहुत कम बहुत कम बैंक्स ऐसे हैं जिसके इतने हाई आपको देखने को मिलते हैं। इसका मतलब ये है कि भैया एनपीएस डेफिनेटली है यहाँ पर। और आज अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो रिजल्ट्स आए तो जाहिर सी बात है बड़ी क्वांटिटी में ट्रेडिंग होनी थी और, और रिजल्ट्स भी आए भैया दोपहर के बारह बजे को, तो जाहिर सी बात है पाँच करोड़ से भी ज़्यादा के शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आ गए। कंपनी के बारे में अगर हम बात करें तो चालीस रुपये का हाई बना था इसने, ऑल टाइम हाई, एक रुपये का लो भी है। मार्केट कैप छः हज़ार छः सौ पचहत्तर करोड़ का देखने को मिल रहा है, जो कि ठीक ठाक है। और जहाँ तक इस बैंक को लेकर देखें तो खरीदारी की सलाह कोई भी नहीं दे रहा, हर कोई कह रहा है बेचो और भाग जाओ यहाँ से। और देखो ग्राफ अगर मैं इसका देख रहा हूँ तो कहीं ना कहीं लगता है कि यार जा रहा है ये नीचे की तरफ जा रहा है ये। हालांकि देखो मौके भी देगा, ऐसा नहीं कि मौके नहीं देगा, डेफिनेटली यहाँ पर मौके भी मिलेंगे अब आपको खरीदारी करने के। यहाँ पर अगर आप देखो तो बत्तीस रुपये का यहाँ पर टारगेट था जियो जी की तरफ से, जुलाई महीने का था, और उनका यहाँ पर रिकमेंडेशन था एक्यूमुलेट करने का। सेम चीज़ इसी साल मई में आनंद राठी की तरफ से बाय कॉल थर्टी नाइन रुपीज़ का टारगेट था, लेकिन अगर आप देखो तो, तो तब से लेकर अब तक गिर ही रहा है ये, तेज़ी नहीं आई है। चाहे मई महीना देखो या फिर जून महीना देखो या फिर जुलाई में मतलब महीना देखो, गिरावट है यहाँ पर। और कंपनी अगर आप देखते हो डिविडेंड के बारे में तो इस साल इसने तीस पैसा पर शेयर का पे करा है। पिछले साल भी तीस पैसे का ही पे करा था, बीच में इसने पे करना बंद कर दिया था दो हज़ार बीस, इक्कीस और बाईस में पे नहीं किया, तीन साल पे नहीं किया, वापस पिछले साल से डिविडेंड पे करना स्टार्ट किया, जो कि अच्छा डिविडेंड मैं कहूँगा, बुरा नहीं है ये। और जहाँ तक इनके नंबर्स देखें तो डेफिनेटली इनके रेवेन्यू में एनुअली ग्रोथ है, प्रॉफिट भी अगर आप देखते हो तो शानदार प्रॉफिट है। लेकिन दिक्कत क्या आ रही है, जब प्रॉफिट इतना तेज़ी से ग्रो हो रहा है तो शेयर प्राइस में ग्रोथ क्यों नहीं है? तो एक्चुअली इसमें अगर आप देखोगे तो शेयर प्राइस में भी ग्रोथ है, अगर दो तीन साल से कंपेयर में अगर आप देखोगे तो। और जहाँ तक वैल्यूएशन के बारे में देखें तो सस्ता है, फाइव पॉइंट थर्टी नाइन का पी रेशियो है इसका, सेक्टर पी अट्ठारह का है, डेफिनेटली मैं इसको सस्ता कहूँगा। सेवेंटी वन परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। फाइनेंशियल्स अगर हम देखें इसके तो देखिए ऐसा नहीं कि भैया इसी क्वार्टर में से झंडे गाड़ दिए हो, नहीं, दिसंबर क्वार्टर में भी अच्छा इनका प्रॉफिट था, तीन सौ पाँच करोड़ का प्रॉफिट था, दो हज़ार दो दो मतलब दो हज़ार छः सौ छः सौ छत्तीस करोड़ का इनका रेवेन्यू भी था। बाद में क्या हुआ, थोड़ा सा कम हुआ रेवेन्यू, प्रॉफिट कम हो गया और दो सौ अट्ठासी करोड़ हो गया। वापस रेवेन्यू बढ़ा था जून में, प्रॉफिट हल्का सा ही ग्रोथ आया यहाँ पर। तो अगर आप देखोगे तो जो तीन सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट वो पिछले दो तीन क्वार्टर से कर रहे हैं ये।
लेकिन शेयर प्राइस में पिछले दो तीन क्वार्टर से तेज़ी नहीं है। अगर आप वो चीज़ देखोगे तो लास्ट क्वार्टर के जब नंबर आए थे जून के, तब भी ज़्यादा एक्साइट नहीं था बाज़ार, गिरावट आई थी। उसके बाद अगर आप देखो पिछले कुछ महीनों से गिरावट ही है। तो इस क्वार्टर के नंबर के बाद क्या तेज़ी पॉसिबल है, ये सवाल ज़रूर है। और जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर एज सच कोई है नहीं यहाँ पर। 2.19% म्यूचुअल फंड के पास है, 2.91% डोमेस्टिक के पास है। एफ आई अच्छी क्वांटिटी में, लेकिन अगर आप कंपेयर करते हो तो बिकवाली एफ आई ने करी है। 15.17 से घट कर ये 13.44 पर है और सबसे ज़्यादा क्वांटिटी किसी के पास है। और ये रिस्की होता है, ठीक है, किसी भी कंपनी में जब रिटेल इन्वेस्टर 50% से ज़्यादा का स्टेक खरीद के बैठ जाते हैं तो रिस्की होता है वो। और यहाँ पर तो रिटेल के पास 54.12% का स्टेक है, अदर पार्टीज 27.33% पर है। और अगर आप देखते हो तो खरीदारी ज़्यादातर करी किसने है तो वो रिटेल इन्वेस्टर नहीं करी है। तीन क्वार्टर पहले रिटेल इन्वेस्टर 50% से भी कम थे, इवन म्यूचुअल फंड भी तीन साढ़े तीन परसेंट हुआ करते थे। आज अगर वही म्यूचुअल फंड और ये डोमेस्टिक वाले घट रहे हैं, बे-, बेच रहे हैं, एफ आई बेच रहा है, अदर पार्टीज़ बेच रहा है, रिटेल इन्वेस्टर खरीदारी कर रहा है यहाँ पर, और ये अच्छा साइन नहीं होता किसी भी कंपनी को लेकर। ओवरऑल मैं अगर बात करने जाऊँ तो अगर ग्राफ इसका देख रहे हो तो फरवरी से ही यहाँ पर गिरावट वाला ग्राफ है। उसके बाद भैया हमने मार्च के भी रिजल्ट्स देखे, जून के भी नंबर्स देखे जो कि अच्छे नंबर्स है, लेकिन फिर भी गिरावट कंटिन्यूस है। तो इस बार भी जो नंबर्स आए हैं वो भी पहले क्वार्टर में जैसे ही हैं। तो मैं कोई बहुत बड़ी तेज़ी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, बल्कि अगर जब भी यहाँ पर तेज़ी आएगी मुझे लगता है कि प्रॉफिट टेकिंग के मौके यहाँ पर ज़्यादा बनेंगे। यहाँ पर खरीदारी के लिहाज से अगर मैं देखूँ तो मुझे जो लेवल पसंद आता है, अगेन मैं कहूँगा वो मुझे पसंद आता है इक्कीस रुपये के आसपास का। अगर वहाँ पर जाता है तो रिस्क लेना चाहिए, क्योंकि अगर आप ग्राफ देखते हो तो देखो भाई साहब इसने शेयर प्राइस में तेज़ी तो हमने मतलब देखी है, जब छः सात रुपये से इतनी बड़ी रफ्तार आई है तो अभी गिरावट शुरू हुई है यहाँ पर, मतलब शुरू क्या चल ही रही है इसी साल, ठीक है, पूरे पूरे साल चली है, फरवरी से यहाँ पर गिरावट ही गिरावट है। तो अभी भी यहाँ पर कहीं पर अगर आप इनिशियल सपोर्ट में, में अगर देखो तो वो बाईस रुपये के आसपास यहाँ पर नज़र आता है और ये वहाँ पर रुकना चाहिए। तो मतलब देखते हैं कि रुकता भी है कि नहीं, लेकिन जो रिजल्ट्स आए हैं शायद आज तेज़ी देखने को मिली, हो सकता है कि एक दो दिन तेज़ी और है, लेकिन वापस से गिर कर ये दोबारा चौबीस पच्चीस पर जाने के चांसेस मुझे मुझे यहाँ पर ज़्यादा लग रहे हैं। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल बकरा पहली बार में तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और South Indian Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं, जो जो इवन इसके रिजल्ट्स आए हैं उसके बारे में भी आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.